तो सभी बंधुओं का एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं Study8home परिवार में, और आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने एग्जाम की अच्छी तैयारी कर रहे होंगे। आज का जो सेशन यहाँ पर रहने वाला है वो वाइवा क्लास के रूप में यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं। वाइवा क्लास 4 यहाँ पे मैं लेने जा रहा हूँ। और टाटा 1613 जो ट्रक होता है हमारा, लोडिंग ट्रक है, ट्रक सेम एस मॉडल के टाइप का है और लगभग फीचर्स जो एस मॉडल ट्रक होता है इसके टाइप के हैं। तो एस मॉडल आपके कई टेस्टों में मिलता है, तो एस मॉडल के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसके बारे में आपको जानकारी साझा करूँगा। सबसे पहले तो जो ब्रांड है इसका नाम है टाटा 1613। तो टाटा 1613 इसका ब्रांड नाम है, मॉडल नाम है इसका, हम कह सकते हैं ये इसका क्या है, मॉडल नेम है, M O D L model name, ठीक है। तो पहली बात तो ये आपको ध्यान होना चाहिए। अब इसका मतलब क्या है टाटा 1613 का, तो टाटा इसकी कंपनी है, 16 इसका टन कैपेसिटी है और इसकी 13 जो 134 एच पी के आसपास इसकी पावर होती है। अब जो टन 16 टन है इसके बारे में भी मैं बताऊंगा। यहाँ पर आप सभी को पता, कोई भी गाड़ी होती है इसकी कैपेसिटी होती है, तो इस जो गाड़ी है इसकी कैपेसिटी 16,200 के जी है। और ये जो कैपेसिटी है वो फ्रंट व्हील की अलग होती, फ्रंट एक्सल की अलग होती है, रियर की अलग होती है। इसकी लगभग फ्रंट की जो है 6000 के जी सहन करने की कैपेसिटी है और रियर की 10,200 के आसपास की यहाँ पे कैपेसिटी है, 10,200। दोबारा से बता देता हूँ मैं, रियर की जो है वो 10,200 के जी, रियर एक्सल की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि हर एक्सल की यहाँ पे लिमिट होती है। ये गाड़ी वो बी एस फोर में और सिक्स में भी है, दोनों में गाड़ियाँ आती हैं। भारत स्टेज की बात हो रही है, भारत स्टेज हमेशा प्रदूषण से रिलेट करता है, आप सभी को पता होगा, और साइलेंसर सिस्टम जो होता है इससे संबंधित है। 6 सिलेंडर गाड़ी है, इंजेक्टर नोजल टाइप आप इसमें देखेंगे तो इंजेक्टर या नोजल पाइप भी 6 ही आपको नजर आएंगे। सस्पेंशन है वो सेमी एलिप्टिकल मल्टी लीफ है, सेमी एलिप्टिकल है, आधी मोड़ी हुई और मल्टी कई कई सारी जो है यहाँ पे मतलब लीफ लगाई गई है। इंजन कैपेसिटी की बात करता हूँ तो इंजन कैपेसिटी यहाँ पर 5675 सीसी का है और ये इसे हम लीटर में कहें तो लीटर में इसकी जो कैपेसिटी होगी इंजन की 5.5 लीटर कह सकते हो। ये क्योंकि कैसे निकालते हैं, आपका जो सीसी होता है, सीसी में आप भाग लगाते हैं 1000 का तो आपके लीटर प्राप्त हो जाते हैं। तो 5.675 लीटर इसकी कैपेसिटी लीटर में पूछे तो, सीसी में पूछे तो यहाँ पर आपको 5675 बताना है। सीसी क्या होता है, क्यूबिक कैपेसिटी। क्यूबिक कैपेसिटी का मतलब है ये सेंटीमीटर स्क्वायर में होता है, सेंटीमीटर क्यूब में होता है सॉरी। और ये इंजन के अंदर जो सिलेंडर होता है उसके अंदर जो सिलेंडर के अंदर का जो एरिया होता है उस एरिया या उस मोटाई या छो, जो छोटा मोटा जितना भी होता है उसको इस आधार मान के इसका जो सीसी है वो तय किया जाता है। इस गाड़ी में जो टायर हैं, कई लोगों मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखी जो इनको इसको क्या बताते हैं, इसको देखो ऐसे बताते हैं 1000 गुणा 20 गुणा 16, ठीक है। अब उनको ये नहीं पता कि ये 20 क्या है, 1000 क्या है। ये 1000 नहीं है भाई, पहली बात तो जो भी बता रहे हैं मैं आपको बता दूं ये 10.00 है, ठीक है। तो 10.00 इसका मतलब है ये जो टायर है इसकी चौड़ाई है 10 इंच, ये हमेशा इंच में होती है, इंच में होती है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। एक हज़ार यार इतनी बड़ी वैल्यू कौन सी हो जाएगी बताओ, है ना। तो थोड़ा सा जो पढ़ा रहे हैं वो ध्यान दें भाई, बच्चों का ये भविष्य का सवाल है और गलत चीज़ें नहीं बतानी चाहिए। दस पॉइंट जीरो जीरो का मतलब दस इंच है, बीस इसका क्या होगा, डायमीटर होगा, डायामीटर ये याद रखना। डायामीटर दो ही चीज़ें हैं इसमें मेन, डायमीटर होगा। डायमीटर कहाँ से कहाँ होता है आप सभी को पता होगा, जो गोल पहिया होता है, एक इसके ऊपर टायर चढ़ा होता है, दो चीज़ें होती है टायर के अंदर, ठीक है। ये मैंने टायर बनाया है। अब देखो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो भाग है ना, ये ये डायमीटर होता है। टायर का अंदर का डायमीटर है और रिम का बाहरी है, अंदर वाली रिम ऐसा समझ लो, रिम का तो बाहरी, टायर का अंदर का। तो ये जो बीस होता है ये भी इंच में होता है हमेशा, और ये डायमीटर होता है बीड से बीड तक, टायर में पूछे तो बीड से बीड तक, ठीक है। तो ये बीचों बीच होता है, तो ये टायर का, और ये सोलह पी आर है, तो ये सोलह प्लाई रेटिंग का टायर है, और प्लाई रेटिंग हमेशा गाड़ी के जो टायर है उसको, उसकी मजबूती को दर्शाती है। व्हील स्टड्स की बात करता हूँ, यानी कि व्हील नट जो होते हैं वो इसमें दस इसकी संख्या होती है। इसमें स्पिनर की बात करता हूँ, स्पिनर लिख लो, स्पिनर की बात करता हूँ तो सत्ताईस का स्पिनर इसमें आता है। हब बियरिंग बात करता हूँ तो रोलर या टेपर बियरिंग इसमें काम लिया जाता है। देखो बियरिंग दो प्रकार के होते हैं, एक बॉल बियरिंग जिसमें जो रोड़े होते हैं वो गोल होते हैं, एक टेपर बियरिंग जिसमें इस टाइप से लंबे लंबे होते हैं भाई, लंबे लंबे ऐसे टेपर टाइप में यहाँ पे क्या है बियरिंग होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान देनी है। आगे बात करता हूँ यहाँ पे बैटरी जो है इसमें बारह प्लस बारह दो बैटरियाँ काम में आती है, बारह प्लस बारह वोल्टेज की दो बैटरियाँ, इनको श्रेणी क्रम में आपको जोड़ना होता है, यानी कि प्लस वाले सिरे को माइनस वाले से जोड़ो तो फिर बाकी एक प्लस एक माइनस बचेगा, इनको आपको गाड़ी को सप्लाई दे दो। और ये सौ एम्पियर से एक सौ बीस एम्पियर के बीच में हो सकती है। कोई भी गाड़ी होती है, जैसे छोटी गाड़ियाँ होती है तो छोटी गाड़ियों की जो बैटरियाँ बारह वोल्टेज की होती है, लेकिन उसकी एम्पियर पावर होती है वो साठ पैंसठ या पिचहत्तर तक होती है। हैवी गाड़ियों में सौ एक सौ बीस तक होती है। अल्टरनेटर होगा जो बैटरी को चार्ज करेगा तो लगभग वो पिचहत्तर एम्पियर का इसमें काम में लिया जाता है। सोलह पंद्रह जो है, ये मैं सोलह तेरह की बात कर रहा हूँ, ये जो सारी चीज़ें हैं, सोलह पंद्रह होगा तो इसमें नब्बे एम्पियर का हो सकता है, तो ये पिचहत्तर नब्बे आप थोड़ा सा देख लेना। गियर सिस्टम इसमें छः फॉरवर्ड है, एक रिवर्स में है। स्टीयरिंग जो है पावर असिस्टेड हाइड्रोलिक है। स्टीयरिंग का मतलब यहाँ पे ये है कि यहाँ पे देखो आप पावर असिस्टेड हाइड्रोलिक, यानी कि जो पावर असिस्टेड का मतलब है ये एयर को भी काम में लेता है, एयर की सहायता से काम करने वाला हाइड्रोलिक है, ठीक है, यानी कि हवा से, हवा की मदद से काम करने वाला हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग है, दोनों से काम करता है। माइलेज जो है वो चार या पाँच प्रति लीटर यहाँ पे आपका किलोमीटर हो जाता है। मैक्सिमम स्पीड एक सौ दो किलोमीटर प्रति घंटा है। ब्रेक की बात करता हूँ तो एयर ब्रेक है, एस कैम टाइप है। आपके जो ब्रेक होते हैं, सभी साथियों को मैं बताना चाहूँगा, जो कई गाड़ियाँ जो होती है इनमें क्या होता है, जो ब्रेक शूज होते हैं तो इसमें एक एस के यहाँ एस लगी होती है, जैसे इसको हटाओगे तो मतलब कि ये ऐसे, अभी ये खड़ी है तो ये एस टेढ़ी हो जाएगी, तो ये दोनों एक साइड से, तो ये, ये वाला भाग तो इधर को करेगा और ये वाला वाला भाग है वो इसको फैलाएगा, दोनों साइड से एस केम जो होती है वो इनको फैलाती है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा ये भी चीज़ें बता रहा हूँ आपको। ग्राउंड क्लियरेंस है जो ग्राउंड और गाड़ी के बीच में दो सौ उनसठ एम एम के आसपास है।
और आप इस एम एम को इंच में देखना चाहते हैं तो पच्चीस पॉइंट नौ एम इंच हो जाएगा अभी, ठीक है। इंच में आप एम एम को इंच में, ये सॉरी सेंटीमीटर हो जाएगा। जी वी डब्ल्यू की बात करते हैं, ग्रोस व्हीकल वेट है, अधिकतम वेट जो इनका हो सकता है वो सोलह हज़ार दो सौ किलो के जी होता है। फ्रंट एक्सल वेट की बात करता हूँ छः हज़ार हो जाएगा, रियर का दस हज़ार दो सौ हो जाएगा। कोई भी गाड़ी होती है फ्रंट का और रियर का मिला के ग्रोस व्हीकल वेट बनता है। केबिन है वो फुल फॉरवर्ड है, यानी आगे इसका निकला हुआ है। आगे बात करते हैं यहाँ पर डायमेंशन के बारे में। अब आगे इंजन ऑयल की बात आ जाती है। इंजन ऑयल है वो एस ए डब्ल्यू पंद्रह डब्ल्यू चालीस का में आएगा, चौदह लीटर आता है और छत्तीस हज़ार पे आपको बदलना चाहिए। सर्विस इसकी छत्तीस हज़ार पे है। गियर ऑयल जो होता है वो अस्सी डब्ल्यू नब्बे है और सात पॉइंट पाँच लीटर आएगा और बहत्तर हज़ार किलोमीटर पे बदला जाता है। रियर एक्सल ऑयल जो होता है वो डिफरेंशियल ऑयल को ही रियर एक्सल ऑयल बोल दिया जाता है, जो कि एस ए ई पिचासी डब्ल्यू एक सौ चालीस, ध्यान से गियर का अस्सी डब्ल्यू नब्बे है और डिफरेंशियल का पिचासी डब्ल्यू एक सौ चालीस है। पिचासी डब्ल्यू नब्बे भी काम में ले लेते हैं, ठीक है। तो इसकी जो कैपेसिटी होती है चौदह लीटर की होती है, बहत्तर हज़ार पे आपको बदलना है। ब्रेक क्लच ऑयल जो होता है डॉट थ्री या डॉट फोर का ग्रेड का होता है, लगभग एक लीटर आता है। पावर जो स्टीयरिंग है इसमें जो कौन सी ग्रेड का आएगा, पावर जो स्टीयरिंग है इसमें डेक्सट्रॉन सेकंड डी, ये एक प्रकार का ब्रांड है, ऑयल का ब्रांड का नाम है भाई ये, या एटीएफ ब्रांड होता है या टी क्यू ब्रांड होता है, तीन लीटर के आसपास आपके पावर स्टीयरिंग में आता है। कूलिंग सिस्टम जो होता है इसमें 24 लीटर आपकी इसकी कैपेसिटी है और आपको कूलेंट और पानी का रेशियो एक पॉइंट एक अनुपात एक इसमें रखने का ये रिकमेंडेशन कर रहा है मैक्सिमम, ये मैक्सिमम है भाई, इससे ज़्यादा आप रेशियो नहीं कर सकते कूलेंट का पानी के साथ में, ठीक है। तो इससे कम भी कर सकते हैं। कूलेंट और जो आपका पानी होता है इसका जो रेशियो आप कूलेंट एक लीटर और पानी तीन लीटर भी रख सकते हैं, ठीक है। एक तीन भी कर सकते हैं, एक चार भी कर सकते हैं, एक दो भी कर सकते हैं और एक एक भी कर सकते हैं। और ये जो कूलेंट होता है लगभग आपको या तो दो साल या तीन लाख बीस हज़ार किलोमीटर जो भी पहले हो उसमें आपको इसको चेंज कर देना चाहिए। बाकी जो टॉपअप होता है, टॉपअप आपको प्रत्येक दस हज़ार किलोमीटर पे करना चाहिए, दस हज़ार, ठीक है। तो ये ध्यान रखें भाई आप। फ्यूल टैंक का जो कैपेसिटी है वो दो सौ पच्चीस लीटर है भाई, दो सौ पच्चीस लीटर है। सोलह पंद्रह की बात करता हूँ तो यहाँ पे तीन सौ लीटर है। जैसे जैसे मॉडल बढ़ेगा तो जैसे जैसे कैपेसिटी भी बढ़ती है। सर्विस टाइम जो है वहाँ पर फर्स्ट सर्विस है पच्चीस सौ से पैंतीस सौ के बीच में, सेकंड सर्विस है पिचासी सौ से पचानवे सौ के रूप में, थर्ड सर्विस है सत्रह हज़ार पाँच सौ से अठारह हज़ार पाँच सौ के बीच में। फ्यूल इंजेक्शन जो पंप है वो डी आई टाइप है, डी आई का मतलब डायरेक्ट इंजेक्शन टाइप है जो आपका फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है, ठीक है। तो ये मैंने कुछ जानकारी आपके साथ में यहाँ पे साझा करने का प्रयास किया है। सोलह तेरह के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन अगर छूट गई है तो आप मुझे बता सकते हैं। तो आज के सेशन में सभी का एक बार फिर से मैं मोस्ट वेलकम करता हूं Study8home ड्राइविंग स्कूल में, और आप सभी को यहां पर फ्री वाइवा क्लास जो है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से आपका, आपका हित को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि कई बच्चे ऐसे होते हैं जो हमारा जो पेड कोर्स है वो ज्वाइन नहीं कर पाते हैं, तो उस कोर्स को ज्वाइन नहीं करने के बहुत ही लिमिटेड बच्चे वहाँ पर ज्वाइन हुए, तो हमें लगा कि यार यहाँ पर इसकी बजाय तो हमें फ्री में यहाँ पे यूट्यूब पे आपको पढ़ाना चाहिए, ताकि भाई वहाँ पे बच्चे पंद्रह बीस बच्चों ने यहाँ कोर्स ज्वाइन किया है और यहाँ पे फिर ऑडियंस यूट्यूब पे ज़्यादा देख रही है, तो ज़्यादा लोग देखें वहाँ ज़्यादा फ़ायदा है। तो इसलिए हमने यूट्यूब पे आपको फ्री कोर्स कराने का फैसला लिया है और आपको कंप्लीट यहाँ पर करवाएंगे।
तो इन क्लासेज की जो PDF है आपको हमारा जो Whatsapp Group है, टेलीग्राम चैनल है, दोनों का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो जो भी साथी तैयारी कर रहे हैं आप ज़रूर इन हमारे इस सेशन को लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर ये सेशन आपको पसंद आ रहा है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर और कमेंट करें। कमेंट में ये ज़रूर बताएं कि आज के इस वीडियो का क्या फीडबैक है, आपको इस जानकारी से क्या महसूस हुआ, अच्छा महसूस हुआ, नहीं हुआ, आपको कोई फ़ायदा हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो जो भी आपके मन में चल रहा है ना, वो सारी चीज़ आप कमेंट सेक्शन में लिखो, मज़ा आता है आपका कमेंट पढ़ के। हमें रियलिटी का पता चलता है कि जो मैंने किया था उसका रिजल्ट क्या निकला। नहीं तो यार कोई रिजल्ट नहीं निकलता कि यार आप देख लेते हैं, कमेंट नहीं करते, लाइक भी नहीं करते, हज़ार व्यू पर पैंतालीस लाइक है, क्या मतलब है यार। थोड़ा सा तो आप कमेंट सेक्शन में बताएं अगर पसंद नहीं आ रहा है, आपको लगता है बकवास है तो बकवास लिखें, और आपको लगता है कि ठीक है तो ठीक लिखें, मज़ा आया तो मज़ा लिखें, और काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है तो आप इनको काफ़ी मतलब इस हिसाब से आपका जो एक कीमती सुझाव दें भाई, जो आपका कीमती सुझाव वो दें आप, अच्छा तो अच्छा, बुरा तो बुरा, ठीक है। तो यही सेशन में यहाँ पर समाप्त करना चाहूँगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।